श्री अरोबिंदो चुंटिबिशन टू एजुगेशनल थियुरी और फ्राक्रीश फस्ट वी नीड़ को अडरस्टन एबॉट सम बेसिक अफ श्री अरोबिंदो कि स्री अरोविंदो जो थे ये 15 अगस्ट 1872 में कालकाटा जो की कोलकाटा अभी बोला जा रहा है वहाँ जनम लिये थे अगर इनका आरली एजुकेशन को दीखे तो ये दारजीलिंग में आरली एजुकेशन कंप्लेट किये थे उसके बाद एंगलंड सिट हो किये थे और ये सेंट स्पॉल स्कूल अफ लंडन से पढ़े थे और उसके साथ साथ किंग्स कलेज केंप्रीज का उहां से पढ़े थे उसके बाद 1893 में ये इंडिया चले आए थे और इंडिया में जो बोरोडा स्टैट सर्विस जो है उहां काम किये थे तिल 1906 और उसके बाद ये इंडिया का जो इंडिपेंडेंडेंट्स मूव्मेंट उस टेम चल रहा था उसमें वो इनवल्फ हो गये थे और 1902 से ये सिलसला फास्ट स्टार्ट हुआ था और 1908 में इनको इनका जो सेडिक्सम्स था उसके लिए अरेस्ट कर लिया गया था और घृ सिलस में रखा गया था और इनका जो अmosa उसके बाद 1910 में वों डियन को सिफ्ट होगे थी और वो सिच्थरिधौ directly में लिक्डेंग हो इनको घ्रिच्श किया होगे थे और में लिखिशमी में दशिक्समिक्स में स्री अरोविंद्र अलंग विद दा मॉदर जिसको मेरा अलफासा बोलते हैं मेरा अलफासा 1926 में स्री अरोविंद्र आश्रम को अस्टाबलिश किये थे अगर इनका की जो कंट्रिबिशन की लिट्रेचर अगर हम लोग दीखे तो सबसे पहले आता है इनका की जोओ और मेरा अगर नाश्रम की लिए उनका की लिए पर शोठीब साविंद्रेचर अगर स्विंद्र बिए्ट इनका की लिए वन CYkyl्य। थी शविंद्र अविंद्रेन अंपन तो स्क्राल को बेरान बेरान का। the foundations of Indian culture, on the Beda, the Mother, Thought and Aprizeems, the Upanishad, the Renaissance in India, the Supramental manifestation on Himself. See, these are the contributions or literature of Sri Aurobindo. But among these, the life divine, Savitri legend and a symbol, next the future evolution of a man, next the Renaissance in India. Okay, these are some of the most crucial literature which are repeatedly asking in different examinations. So, we need to remember the life divine, Savitri legend and a trendy symbol, the synthesis of yoga, the ideal of human unity, the Renaissance in India. यह सारे के सारे literature को हमको याद रखना पड़ेगा. Next, अगर हमको इनका जो क्यूटूच था, उनका जो statement था, इसी को दिखे तो बहुत significant statement यह दिये थे. और जो सबसे पहले आता है, life according to nature, run the maximum of the west. But according to what nature? The nature of the body, or the nature which exceeds the body. This past, we are out to determine. कि यह वो natures को question किये थे. जो ओस्टेम जो ओस्टेम लोग जो बोल रहे थे, natures, natures, natures. लेकिन यह बुले थे कि हाँ, यह natures के according हमको रहना चाहिए, life करना चाहिए. लेकिन किस तरह का nature, what nature, the nature of the body, कि यह body का nature के हिसाफ से, या body का parent कुछ nature है, उसी के हिसाफ से. कि यह बुले थे कि life is life, यह cat हो सकता है, कि यह dog हो सकता है, कि यह man हो सकता है. कि life में कोई difference नहीं है, वो चाहे cat का हो, वो चाहे human को हो. वो दोनों सेम ही है, सिर्फ difference इतना है, कि हम लोग हमारे जो advantages है, उसी को दिखते हैं. उसके बाद वो बोले थे, true knowledge is not attained by thinking, it is what you are, it is what you become. कि अरविंदों बोल रहे थे कि यह true knowledge जो है, इसी को सोच कर attempt नहीं किया जा सकता. यह true knowledge किया है, हम जो है, you are, कि तुम जो है, वो है true knowledge, तुम जो वनने वाले हो, वो है true knowledge. उसके बाद वो बोले थे, the education of a human being should begin at birth and continue throughout each life. और उसके साथ साथ यह बोल रहे थे, education एक continuous process है, यह जब हम लोग जनम लिये, वहां से start हो गया है, और हमारा throughout the life यह चल रहा है. The mind has to be consulted in its own growth, it has to be induced to expand according to its own nature, उसके साथ साथ बोल रहे थे कि यह mind जो है, वो हमारा own growth को consult करता है, और it has to be included to expand according to its own nature, और खुद का जो नेचर है, इसका जो नेचर है, उसी के हिसाब से वो expand होता रहता है. The chief aim of education is to help the growing soul to draw out that in itself which is best and make it perfect for a Nobel's use. This is the best statement given by Aruvindo for education, कि वो बोल रहे थे कि education का जो chief aim है, वो क्या है, कि यह जो growing soul है, growing soul जो है, उसी को क्या करना, ड्रा करना, to draw out that itself which is the best, कि जो best है, उसी को draw out करना और उसी को एक perfect वनाना, novel use के लिए, उसके बात बोल रहे थे, education must not be confined to the acquisition of knowledge, but should aim at the acquiring of the inner power of the being, कि एजुकेशन जो है, सिर्फ यह equations of knowledge में limited नहीं हो जाना चाहिए, यह उसी से भी earned जाना चाहिए, और किया करना चाहिए, कि इसी का, और एक हम होना चाहिए, कि यह eokinance करे, मतलब वो उठाए, कि जो inner power जो है, inner power जो है, उसको वो जागवत करे, नेक्स्ट, true education helps to bring out a full advantage, all that is the individual from the inner to the outer being, कि यह true education जो होता है, कि एक individual का जो inner potential होता है, उसी को वो outers में लेकर आता है, true education is not for a job, but for life, यह बोल रहते हैं, कि true education जो है, यह सिर्फ जव के लिए नहीं होना चाहिए, एक life के लिए होना चाहिए, यह एक life है, education is building of the powers of the human mind and spirit, कि educations जो है, यह क्या करता है, कि यह build करता है, power of human mind, कि human mind का जो power है, उसी को build करता है, और वो spirit को भी build करता है, the first principle of true teaching, is that nothing can be touched, कि यह जो true teaching को अगर हम लोग दिखे, इसे का first principle ही हाता है, कि कुछ भी पढ़ाया नहीं जा सकता, nothing can be touched, this is also another very crucial statement given by Auroville, next, we must awaken in the child the desire to know, कि हम लोग को यह यह, होने चाहिए, कि वो जो DJR, जो हम लोग चाहते हैं, उसको evokant करना चाहिए, मतलब उसको rage करना चाहिए, educations must be as wide as life itself, और educations क्या होना चाहिए, नहरों नहीं होना चाहिए, उतना wide होना चाहिए, जितना कि हमारा life itself wide है, जितना wide है, और उसके साथ सब गोल रहे हैं, true education is that which prepare us for complete living, कि हम लोग उसी को ही true educations मानते हैं, जो कि क्या करवाता है, कि complete living के लिए हम को prepare कराता है, the aim of education is to bring out of the best in us, to develop our faculties to their fullest potential, कि हमारा education का aims क्या होना चाहिए, कि हम से जो potential है, उसका जो fullest development है, हो गया, उसी को करना चाहिए, हमारा अंदर जो quality है, उसी का एक्तम fullest complete जितना हो पाए, जितना हो सके, उस level का development उसी को करवाना चाहिए, और education का aim यही रहना चाहिए, अगर इनका philosophical foundation दिखे तो यह बहुत ही wide है, और बहुत सरे नया नया concept को यह लेकर आए थे उनको philosophy में, जो सबसे पहले और फरीमच popular जो idea है, वो है integrals education, यह integrals education एक तरह का synthesis था, philosophy, east और west philosophical ideas का, कि उस time जो eastern philosophy जो एक अलग धारा में चल रहा था, western philosophy एक अलग धारा में चल रहा था, तो यह integrals education एक तरह का synthesis था, वो दोनों को एक साथ लेकर आया था, और यह integration of matter, life, mind and spirit, कि यह क्या बोलता है integrals philosophy में, कि matter जो है, life जो है, mind जो है, spirit जो है, यह सब को, सब का integrations का बारे में बोलता है, unified world view के बारे में यह बोलता है, और उसी के साथ साथ, अगर इसी का evolutions का बारे में दिखे, concept of evolutions of consciousness, आतो driving force of existence, कि यह consciousness जो है, यह क्या है, कि driving force, यह existence का एक तरह का driving force है, अगर consciousness नहीं है, तो हमारा existence भी नहीं है, अगर consciousness है, तो हमारा क्या है, कि existence है, तो इसलिए बोला जा रहा है, वो बोले थे कि यह consciousness जो है, कि existence का यह एक तरह का driving force है, और वो जो dualistic thinking, जो बोल रहे थे mind, body, spirit matter, इसी को यह reject कर रहे थे, क्या कर रहे थे, reject कर रहे थे, mind, body, acid holistic thinking नहीं करना चाहिए, यह बोल रहे थे, और यह integrations के बारे में बोल रहे थे, unifiedness के बारे में बोल रहे थे, जो दुसरा concept दिये थे, वो है supramental consciousness, यह पहले बोले क्या, कि integral philosophy जहांकि east-west का synthesis हुआ, matter, mind, life, spirit का unified हुआ, और उसके बात बोले consciousness है, मतलब existence है, और यह एक तरह का driving force है, और यह reject के थे dualistic philosophy, और यह consciousness से ही एक concept निकाले थे, supramental consciousness, तो यह क्या believe कर रहे थे, कि इन्हे higher level of consciousness, beyond the mental plan, कि supramental consciousness का मतलब क्या है, कि एक level का consciousness, जो कि mental plan से बहुत beyond है, मतलब mental, हम जो नर्माली सोचते हैं, उसी से और एक step आगे जाकर, जब हमारा mind conscious होगा, तब उसी को क्या बोला जा रहा था, supramental consciousness बोला जा रहा था, और यह supramental consciousness, आज the next step of human evolution, और यह क्या है, हमारा human evolution का next step है, और education as a means to facilitate the manifestation of supramental consciousness, और education क्या है, कि education एक medium है, education एक means है, जो कि क्या करना चाहिए, कि यह supramental consciousness जो है, supramental consciousness को वो facilitate करना चाहिए, और emphasis कर रहे थे, transformation of the entire being, not just mind, और वो बोल रहे थे, कि सिर्फ एक mind को transfer नहीं होना चाहिए, entire being, entire human को क्या होना चाहिए, transfer होना चाहिए, यह था इनका supramental consciousness, जो की बहुत ही importance यह दिये थे, next concept जो philosophical foundation था, वो है, spiritual humanisms, okay, integrations का बारे में तो यह बोले, consciousness का बारे में बोले, supramental consciousness का बारे में बोले, उसके बाद बोलने है, spiritual humanism, यह क्या है, integration of spiritual and material aspect of life, कि हमारा life में बहुत सारे spiritual aspect है, और उसके साथ material aspect है, वो यह तोनों का integrations का बारे में बोल रहे थे, और इसी को को बोल रहे थे, spiritual humanism, और यह emphasize कर रहे थे, divine potential within each individual, यह emphasize कर रहे थे, दुनिया में जो भी individual है, सब के अंदर कुछ ना कुछ potential है, और वो ही divine potential को क्या करना चाहिए, है कि उसका fullest development करवाना चाहिए, और यह education के थो ही possible है, बोलकर रोबिंदो बोल रहे थे, और उसी के साथ साथ यह reject कर रहे थे, other worldly spirituality in favor of life, every spiritual practice, कि वो spiritual practice के लिए जो अलग तरह का spirituality चल रहा था, उसी को वो reject किये थे, और यह बोल रहे थे, education means to realize the divine in everyday life, और यह education का मतलब क्या है, कि इसी का मतलब यह है, कि हमारे अंदर कुछ quality है, हमारे अंदर कुछ divine है, उसी को realize करना, उसी को facilitate करना, ही education का means है, बोलकर अरोबिंदो बोल रहे थे, यह था उनका तिसरा philosophical foundation, that is spiritual humanism, next यह बोल रहे थे, evolutionary perspective, इनका एक evolutionary perspective था, यह human development का बार में तो बोल रहे थे, और यह जो था, यह एक larger evolutionary process जो चल रहा था, process जो चल रहा है, उसी का एक part है, और अरोबिंदो बोल रहे थे, और उसी के साथ साथ, अरोबिंदो बोल रहे थे, education अज़े टूल to accelerate individual and collective evolution, कि यह जो individual, accelerations, collective evolution, education क्या कर सकता है, इसी को accelerate कर सकता है, यह individual और collective evolution को accelerate कर सकता है, और उसी के साथ साथ यह emphasize कर रहे थे, the development of higher faculties and potential, और हरबक के higher level of thinking, higher level of faculties, higher level of potential का unfoldment, development के वारे में ही यह बात कर रहे थे, नेक्स्ट और जो लास्ट इनका philosophical foundation था, वो है integral yoga, जो कि बहुत ही important है, और इसी का मतलब क्या है, synthesis of various yogic traditions, कि दिखिए कि इंडिया में बहुत सारे तरह का yogic tradition था, जैसे कि कर्मयोगा, वक्ति योगा, ज्यान योगा, राज योगा, इसे चार तरह का yogic tradition था, और इसी में separations दिखने के लिए मिल रहा था, लेकिन और भी नहीं कि ये सब को क्या करना चाहिए, synthesis करना चाहिए, integrate करना चाहिए, और वो लेकर आए गया integral yoga, और उसके साथ application of yogic principles to all aspects of life, including education, और ये बोल रहे थे कि ये जो yogic principle है, ये जिन्दिकी का हर एक aspect में इसी को applicable होना चाहिए, और उसके साथ साथ ये बोल रहे थे, education में भी इसका application होना चाहिए, goal of transforming the entire being, not just achieving personal revelations, और ये बोल रहे थे कि personal revelations सिर्फ नहीं होना चाहिए, entire being का जो transformation है, वो होना चाहिए, उनकर और विन्द भ्यूज दे रहे थे, अगर इनका core principles को दीखे, जो educational philosophy का core principle है, उसको दीखे, तो fast आता है integral education, जिसमें कि ये बोल रहे थे, holistic development of individual, physical, vital, mental, psychic, spiritual, ये बहुत बार ये वाला questions पुछ चुका है, अलग-अलग जाम में ये और विन्द तो जो बोल रहे थे, holistic development, integral education, तो इसमें क्या क्या component था, इसमें पांच component था, वो है, psychic, vital, mental, physical, vital, mental, psychic and spirituals, और ये बोल रहे थे, holistic development तो ये सब का होना चाहिए, और उसी के साथ साथ, उसी में एक balanced growth होना चाहिए, हो गया, personality का, integration of traditional subject with art, craft and spiritual practices, और art, craft और spiritual practices, जो है, उसी को भी क्या करना चाहिए, हमारा curriculum में integrate करना चाहिए, और उसी के साथ साथ ये जो multiple intelligence जो है, इसी के उपर, इसी का development के उपर क्या कर रहे थे, ये बोल रहे थे, cognitive development होना चाहिए, emotional development होना चाहिए, social development होना चाहिए, और उसके साथ सा spiritual development भी होना चाहिए, बोलकर स्री अरविंदो, जाजागार के emphasize का रहे थे, तो ये था integrals education, next इनका जो core educational philosophical principle था, वो है free progress system, और ये free progress systems का मतलब क्या था, कि emphasize कि ये थे self-directed learning and increasing motivation, कि free progress मतलब एक तरह का self-directed personality instruction, आज का data में जो हम लोग बोल रहे हैं, उसी का बात का रहे थे, self-directed learning होना चाहिए, student को कोई motivate नहीं करना चाहिए, वो internally motivate होना चाहिए, जिसकों को intrinsic motivations बोल रहे थे, और ये reject कर रहे थे, rigid standardized curriculum को, और standardized examination systems चल रहा है, उसी को क्या किये थे, reject किये थे, और ये encourage कर रहे थे, explorations, experimentation, discovery, इसके उपर ही emphasize कर रहे थे, और एक flexible time tables के बारे में बोल रहे थे, ठिक और रविंदरनात टागुर के जैसे, और ये personalized learning बात के बारे में भी ये बोल रहे थे, और ये emphasize किये थे, development of self-discipline and responsibility in learner, कि ये self-discipline जो है, responsibility in learner का जो है, इसी के उपर भी ये emphasize कर रहे थे, next, अगर educational philosophical principle को हम देखे, तो वो है learning by doing, ये भी practice, experience के उपर ज्यादा emphasize दे रहे थे, और बोल रहे थे, education केसा होना चाहिए, practical, experiential होना चाहिए बोलकर ये emphasize कर रहे थे, उसी के साथ-साथ ये integration of theory and practice की हर एक subject में ये theory और आज़े लाज, practice, experience, practical वो रहना चाहिए कहे कर रहे थे, उसके साथ-साथ emphasis on project-based learning, hands-on learning experiences इसी का बार में बोल रहे थे, real world problems, challenges को curriculum में incorporate, integrate करने का बार में बोल रहे थे, और जो skill है, knowledge equations तो होना चाहिए और knowledge equation के साथ-साल student को skill का development, student का जो skill है, उसको भी develop करना चाहिए, ये स्री और अरविंदो बोल कर रहे थे, जो next good principle था, श्री और अरविंदो का educational philosophy को लेकर, वो है individualized education, और ये individualized education में क्या बोल रहे थे, वो recognize किये थे, each and every individual had some unique potentialities, और learning pace की, ये सुझ रहे थे, ये भ्यूच दे रहे थे कि दुनिया में जितना भी individual है, उनका अलग-अलग unique potential है, और उनका जो learning pace है, वो भी एक दूसरे से अलग है, और ये emphasize कर रहे थे, टेलरिंग's education to individual need, interest and capacities, और ये education जो है, वो child का, वो individual का need, interest और capacity के हिसाफ से होना चाहिए, ना कि उसी से ज़्यादा, ना कि उसी से कम, और ये emphasize कर रहे थे, discovery के बारे में, और nurturing को ये emphasize कर रहे थे, हो क्या है, क्योंकि ये discovery और nurturing जो है, वो student का जो innate ability छे, student का जो potentiality छे, उसी को unfold कर सकता है, और ये एक flexible assessment method के बारे में बोल रहे थे, जो कि diverse individuals, differences को, individuals को क्या कर सके, कि accommodate कर सके, और उसके साथ साथ ये personality guidance और mentoring के बारे में भी बोल दे थे, next core principle जो है, वो है teacher as facilitator, क्या teacher as facilitator, ये रोबिंदो जे थे, वो teacher को क्या बोल रहे थे, कि एक facilitator के तरह देख रहे है थे, ये teacher, जो है, ये कैसा होना चाहिए, इसी का role क्या होना चाहिए, कि ये guide करना चाहिए student को, student को facilitates करना चाहिए, rather than an authoritative figure, कि एक authoritarian figure ना होकर, ये student को guide करना चाहिए, और facilitate करना चाहिए, ये emphasize कर रहते, एक conducive learning environment के उपर, कि जो school है, जो learning environment है, वो कैसा हना चाहिए, वो एक्दम conducive होना चाहिए, और ये emphasize कर रहते, development of close nurturing relationship between teacher and students, कि students and teacher के अंदर एक close relationship रहना चाहिए, जहांकि teacher nurtures कर सके student को, और उसके साथ साथ self development का continuity के बारे में बोल रहे थे, spiritual truth of teachers का बारे में बोल रहे थे, और उसके साथ साथ ये collaborative approach of learning के बारे में बोल रहे थे, जहांकि student and teachers, एक दूसरे से student जो की सिर्फ learn करने के लिए, teacher सिर्फ पढ़ाने के लिए एसा नहीं होना चाहिए, वो दोनों co learner होना चाहिए, students learn करना है, वोसे का teacher एक co learner होना चाहिए, ऐसे स्री और रविंदो teacher को describe किये थे, और उसके साथ साथ जो उनका next, जो core principle था, वो है, educations for life, कि ये रविंदो जो थे, वो बोल दे थे, ये educations क्या होना चाहिए, educations, preparations for life, rather than mayor's academic achievement, कि ये academic achievement का पीछे ना पढ़कर, educations क्या होना चाहिए, कि preparations for entire life होना चाहिए, इसलिए यहां जो student है, उसका life skill development होना चाहिए, character development होना चाहिए, values develop होना चाहिए, ये सब कुछ develop होना चाहिए, alongside with academic knowledge, academic knowledge तो उसको मिलना चाहिए, लेकिन इसी को छोड़ कर life skill, character, values, ये सब का भी development होना चाहिए, और ये practical applications of knowledge का बार में बोल रहे थे, कि student को real life platform में, real life situation में, उसका जो theoretical knowledge है, उसको practice करने का एक opportunity देना चाहिए, और ये से setup करना चाहिए, श्री अरविंद बोल रहे थे हैं, अगर cultivation of adaptability, creativity, problem solving skill, कि ये जो उस टेम चे जो बोल रहे थे, adaptability, creativity, problem solving skill, ये सब को student का जो उसको cultivate करने का बार में बोल रहे थे, ये सब को enhance करने के बार में बोल रहे थे, promote करने के बार में बोल रहे थे, और ये lifelong learning के बार में बोल रहे थे, और continuous life improvement के बार में बोल रहे थे, जो कि आज का date में, अगर unit nation से लेकर हर एक country अभी lifelong learning के बार में बोल रहा है, futuristic learning के बार में बोल रहा है, life skills के बार में बोल रहा ह अरोबिन्दो से लिए अगर नेक्स्ट को प्रिंस्पल देखे ओर नेग 앞에 सवर्भ सवर्भूस שהोग इसके लिए नेगेटिफ नेश्नी एजुकिशनाव क्या है पता है कि अरोबिन्दो जो थे ये एक बहुत बड़ा नेशनालिस्ट थे और ये जो लिख रहे थे उनका वो बहुत सडिस्टिक था इसके लिए मैं पहले से बोल चुका हूँ इनको जेल हो चुका था वो जेल में भी बहुत बार रहे थे उसके बाद इनका जो स्पिरिच्वालिटी है उसी में मिल्यूज उसी से रूठ होना चाहिए और उसी के साथ साथ वेस्टर्न स्नलेज को इन्डियन स्पीरिच्वाल बॉष्टम्स के साथ करना चाहिए ये। तो इंडिया में दुनिया का सबसे ज्यादा दीखने के लिए मिलता है तो औरविंदो बोल रहा था कि यह दुनों का इंटीग्रेशन कहीं ना कहीं होना चाहिए और उसके साथ वह नेशनल आइडेंटिटी को प्रोमोशन करने के लिए बोल रहे थे कॉल्चराल स्प्राइट्स को प्रोमोशन करने के लिए बोल रहे थे और वो इसके लिए इंडियान्स लाइक वेच, लिट्रेचर, हिस्ट्री, फिलोसोफी यह सफ को पढ़ने के लिए यह प्रेरीत कर रहे थे और re-interpretation of Indian traditions in light of modern knowledge कि दिखिए हमारा Indian tradition इतना light है इतना bright है कि हम आज तक उसी को interpret अच्छे स्थंग से नहीं कर पाए है और उब इन्दों बोल रहे थे कि modern knowledge जो आ रहा है इसी का light पर हमको क्या करना चाहिए कि जो Indian tradition है, Indian culture है उसी को और एक बार re-interpret करना चाहिए नेक्स्ट ये इनका जो core principle था बो है educations for international understanding कि ये जो educational view था सिर्फ को इंडिया या कोई एक particular state के में नेरो नहीं था इनका understanding worldwide था, international था और ये इसलिए बोल रहे थे कि promotion of global citizenship and human unity चो आज का date में realize हुआ है लोगों को United Nations भी global citizenship के बारे में बोल रहा है human unity के बारे में बोल रहा है ये औरोबिंदो बहुत फेहले बोल चुके थे कि क्या होना चाहिए global citizenship का promotion होना चाहिए human unity को development होना चाहिए और उसी के साथ साथ ये emphasize कर रहे थे और study of world culture, language and global issues इसी के उपर भी international understanding में आना चाहिए fostering intercultural communication and cooperation skill इसी को foster करना चाहिए एक vision of future world unity best on spiritual foundations की spiritual foundation के उपर best करके ये future world का unity का एक visions रहना चाहिए अगर हम लोग औरविंदों का educational philosophy का जो पूर principle है इसी को दीखे तो यहां आएगा कि क्या जो next है वो है concentration of medications concentration and meditation का मतलब क्या है कि integration of concentration exercises and meditation in daily educational practices की students को क्या करना चाहिए कि concentration exercises करना चाहिए meditations करना चाहिए daily life में इनका और उसके साथ सथ ये बोल रहे थे mental focus, clarity और inner calms जो है उसी का development करवाना चाहिए और visualization and imaginary जो टेकनिक है learning में इसी को यूज करना चाहिए और हमारा जो intuition है और higher mental faculties जो है उसी को भी cultivate करना चाहिए और ये beauty और aesthetic को जिसी को की ideology हम लोग बोल रहे हैं इसी को लेकर भी बहुत सारे चीज बोले थे ये emphasize किये थे rule of beauty in education and personal development की जो beauty का जो rule है और personal development उसी को emphasize किये थे और इसके लिए वो art, music, aesthetic ये सारे के सारे चीज को हमारा learning में integrate करने के बारे में बोल रहे थे और उसके सारे सारे बोल रहे थे creation of beautiful and harmonious learning environment एक harmonious and beautiful learning environments create करने के बारे में बोल रहे थे और जो aesthetic sensitivity and creativity जो student का उसी को cultivate करने के बारे में बोल रहे थे और इनका जो last four principle था वो है physical education ये physical development के उपर भी emphasize कर रहे थे alongside mental and spiritual growth और इसके लिए ये sports, yoga और other physical activities को करिकुलम्स में integrate करने के बारे में emphasize कर रहे थे और body awareness, health, physical discipline इसी को उपर भी emphasize किये थे और ये वो बोल रहे थे कि different qualities जाई जाई courage, teamwork, fair play इसी ये sports के तुरू physical development के तुरू physical exercises के तुरू ही ये हो सकता है वोलकर ये व्यूज कर रहे थे उसके बाद अगर स्री औरवेंदो को देखे इनका कुछ key aspect था तो उसको हम लोग अभी discussion करने वाले हैं और जो पहले आता है वो है five principal aspect of principal aspect of education इनका हिसाफ से जो पांच principal aspect था तो वो है physical, vital, mental, psychic and spiritual ये बहुत ही important है और बहुत ही significance है इनका philosophical, educational philosophy में ये physical में क्या बोल रहे थे कि योगा, sports चुकि हम लोग फहले साहीं discussion कर चुके हैं इसी को integrate करना चाहिए और ये health, strength, physical discipline इसी को उपर emphasize कर रहे थे बड़ी awareness के बारे बोल रहे थे, बड़ी का control के बारे में बोल रहे थे और उसके साथ जो इंडियन फिजिकल अफ्रक्टरेश जेए कि योगा, फ्रणायम, modern force के साथ इसको क्या करना चाहिए? अगर vital education को दिखे तो ये जो emotion है, जो हमारा willpower है, जो हमारा character है, उसी को cultivate करने के बारे में बोल रहे थे, कि ये कौन सा education से बिलंग करता है, और इसका development के लिए ये बोल रहे थे, और इसका development के लिए art, craft, इसी को integrate करना चाहिए, और उसके साथ साथ positive emotion, और नर्चर करना, negative emotion को control करना, इसी का बारे में ये emphasize कर रहे थे, और उसके साथ साथ जो leadership qualities है, social skill है, उसी का cultivation के लिए ये emphasize कर रहे थे, और उसके साथ intellectual and mental education के बारे में बोल रहे थे, जहां कि हमको क्या करना चाहिए, जो various subject है, जिसके हमारा mathematics, science, इसी के थुरू हमको क्या करना चाहिए, कि intellectual step profound करवाना चाहिए, और critical thinking, reasoning, imagination इसी के उपर भी emphasize करना चाहिए, concentration, memory, mental flexibility इसी को भी उपर emphasize करना चाहिए, और उसके साथ साथ जो intellectual curiosity, love for learning ये भी होना चाहिए, और वो Eastern knowledge systems का integration का बारे में भी बोल रहे थे, next जो education types बोल रहे थे, वो था psychic education, जिसमें की क्या हो रहा है, कि हमारा जो self है, inner self है, जो soul है, जो साहिची की being है, उसी को cultivation का बार में ये बोल रहे थे, और उसी के साथ intuition, inner guidance, इसी का development को भी promote कर रहे थे, और इसी के तो self awareness, self reflection इसी को emphasize कर रहे थे, इसी को foster करने के बार में बोल रहे थे, और जो हमारा sincerity, honesty, compassion, ये सब का बार में भी, ये सब को भी cultivate करने के बार में बोल रहे थे, और ये बोल रहे थे कि हमारा जो outer personality जो है, वो inner truth के साथ align होना चाहिए, ना कि अंदर से हम लोग कुछ है, और बाहर से हम लोग कुछ दिखा रहे हैं, ये दुन में एक alignment होना ये view कर रहे थे, उसके बाद जो last जो इनका types of education था वो है spirituals, spirituals education और ये spirituals education में क्या बोल रहे थे, कि जो हमारा human का spiritual dimension है, उसी को एवेब करना चाहिए, और cultivate करना चाहिए higher consciousness और universal knowledge को, और उसके साथ साथ एक sense of unity को develop करना चाहिए, और spirituals practice और traditions जो है, उसको भी explore करना चाहिए, और ये spirituality को हमारा daily life में integrate करना चाहिए, ये था इनका जो five types of education, physicals, vitals, mentals, psychic, spirituals, अगर briefly हम लोग बोले तो physical में आपको तो पता ही है क्या सब कुछ आ रहा है, body awareness, strength, physicalness, ये सब आता है, लेकिन vitals को जब हम लोग दिख रहे हैं, emotion, willpower, character, ये सब से develop हो सकता है, वो art and craft के थो develop हो सकता है, okay, next अगर हम लोग दिखें mental, physical, reasoning, imagination, concentration, memory, mental flexibility, love for learning, intellectual curiosity, ये सब कुछ किसी में आएगा, mental education में आएगा, psychic education में क्या आएगा, inner self, soul, intuition, inner guidance, self awareness, self reflection, ये सारे के सारे चीट, psychic education में आएगा, और अगर हम लोग दिखें spiritual education में, जो spirituality है, वो spirituality ही, spiritual education में आएगा, इसी का जो next की aspect था, वो है, three principles of true teaching, की true teaching का तिन principles, श्री अरोबिन्दो दिये थे, वो पहला था, nothing can be done, the mind has to be consulted in its own growth, to work from the inner to far, okay, दीचा, अर्दा, फाइफ, फाइफ, फ्री, most, की principle of true teaching, ये बोल रहे थे, nothing can be done, the teacher is a facilitator, not an instructor, क्यों, क्योंकि ये टीचर जो है, वो एक facilitator है, उसी का duty है सिर्फ फेसिलिटेट करना, फेसिलिटेट फ्रोवाइड करना, ना कि एक instructor, जहांकि वो instruction दे सके, उसी के साथ साथ ये बोल रहे थे, knowledge exists within the learner and must be drawn out, और ये बोल रहे थे, ये knowledge जो आप बोल रहे हैं कि पढ़ाना, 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 कुछ पढ़ाना नहीं होता है, सब कुछ चाइल्ड के अंदर पहले से ही है, सिर्फ तुमारा काम क्या है, कि उसी को एवग करवाना, उसी को ड्राउट करना, उसी को वाहर लाना ही क्या है, एक facilitator, जिसको कि हम teacher बोल रहे हैं, उसी का role है, और ये emphasize कर रहे थे, self discovery, experience, learning, और उसके लिए भी बोल रहे थे, nothing can be taught, कि एक child को खुद discover करना चाहिए, खुद experience करना चाहिए, ये वो भी दे रहे थे, और the role of teacher in creating conditions for learning, और teachers का क्या role होना चाहिए, उसी को एक एसा conditions बना कर देना चाहिए, जहां कि student खुद discover कर सके, खुद experience करके learn कर सके, और उसी का जो inner qualities है, वो पहार आ सके, और उसी का unfurrent हो सके, rejection of root memorization and passive reception of information, और ये जो root memorization जो था, उसी को reject किये थे, और वो passive reception to information है, उसी को ये भी reject कर रहे थे, और या, this is all about nothing can be taught, वाला जो principle है, true teaching का, उसका है, next हम लोग दिखेंगे, तो mind has to be consultant in its own growth, कि ये mind जो है, वो खुद का growth के हिसाफ से ही consult करता है, कैसे, education should follow the natural development of mind, कि education कैसा होना चाहिए, जो mind का जिस तरह से natural development हो रहा है, उसी हिसाफ से ही हमको education देना चाहिए, हो गया, ना कि mind का जो maturity है, वो काम है, और उसी को बहुत ज्यादा हम लोग को education दे जाना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, जो mind का जितना भी natural truth है, उसी according हमको education देना चाहिए, और बढ़ाना चाहिए, respect for the learner, individual past and interest, और उसी के साथ साथ ये उसी time से फोल रहे थे, कि ये individuals, different students के अंदर दिखने के लिए मिलता है, सारे के सारे student same past में learn नहीं कर सकते, और जो individuals, difference, learning past में दिखने के लिए मिलता है, उनका interest में दिखने के लिए मिलता है, उसको, वो सभी को हमको क्या करना चाहिए, respect करना चाहिए, और उसी according हमको suitable method of teachings को भी क्या करना चाहिए, adapt करना चाहिए, different different child के लिए, और यहां teacher का role आता है, कि जो self-directed learning और exploration उसी के लिए encourage करना चाहिए, और curriculum में भी flexibility लाना चाहिए, ताकि जो अलग-अलग individual जो है, उनका जो पैस है, उनका जो interest है, उनका जो need है, वो सबको accommodate कर सके, तो इसलिए और विन्दों बोल रहे थे, कि the mind has to be consulted in its own group, हो गया, और जो last वाला जो principle था, true teaching का, वो है, to work from the near to the far, यह उनका जो तिसरा वाला principle था, true teaching का, तो begin with what is familiar to learner, हम जो पढ़े थे, maxim of teaching, हो गया, तो उसी को ही यह बोले है, कि पहले हमको similar जो चीज है, जो similar जो हमको पता है, familiar चीज जो है, वो familiar चीज को पहले पढ़ाना चाहिए, और उसी से start करके हम लोग को, चाइल को बहुत दूर तक ले कर जाना चाहिए, gradually expand the broader and more complex concept, पहले simple concept पराना चाहिए, उसके बाद बहुत complex तक हम लोग जाना चाहिए, उसके साथ वो new knowledge को existing understanding जो है, उसके साथ correlate करना चाहिए, और वो जो concrete और abstract concept जो है, उसी में correlations और progress लाना च perspective जो है, इसी को भी integrate करना चाहिए, और जो तीसरा वाला जो key aspect था अरवेंदो का, वो है concept of psychic being, जो की एक नया unique चीज़ था, स्री अरवेंदो का जो central education center था, educational philosophy का, वो है concept of psychic being, इसी का मतलब क्या है, कि belief in an inner guide, और soul, that direct individual growth, कि हम लोग को belief करना चाहिए, हमारे अंदर एक soul है, और वो हमारा जो growth है, उसी को direct कर रहा है, हम लोग क्या कर रहा है, उसी को direct कर रहा है, क्या कर सकते हैं, उसी को direct कर रहा है, हो क्या, तो उसी के offer हम लोग को belief करना चाहिए, और उसके साथ साथ यह बोल थे गूल of education to help the individual connect with the psychic being कि educations का goal क्या होना चाहिए कि individuals जो है उसी को उसी का psychic being के साथ एक connect करवाना ही इसका goal रहना चाहिए और उसके साथ इंफसाइज दे रहे थे inner growth के बार में outer development के बार में तो बोल रहे थे लेकिन उसके साथ साथ वो inner growth भी होना चाहिए और यह भ्यूज़ कर रहे थे और वो cultivation of intuition and inner discriminant जो इसका बार में भी यह emphasize कर रहे थे नेक्स्ट जो की aspect था वो है stages of mental development कि स्री और अरविंद्ध जो थे वो several stage है जिसी कि थ्रू कि यह student का mental development होता है यह वो लेते हैं और खुद का कुछ step दिये थे यहां चार step हमको देखने के लिए मिलता है जो पहला step को वो बोल रहे थे early childhood और यह सोन से लेकर 7th year of age तक continue कर रहा था और यह focus कर रहे थे physical development and sensory experiences in this interval कि यह सोन से लेकर साथ जैसे को कि early childhood वर रहे थे इसी के अंदर हमको सिर्फ physical development और sensory experiences के ऊपर थ्यान देना चाहिए क्योंकि इसी के त्रूं ही चाइल का इसी टाइम mental development होता है और learning through play and imitation के उपर हमको ध्यान देना है यह वाला stage में development of language and basic social skill, emphasis on creativity and imagination यह सब के उपर emphasize देना चाहिए यह early childhood में लेकिन साथ से लेकर 15 एर तक यह childhood में इसी को केटेगराइज किये थे और इसी टेम यह mental faculties जो है basic skill है इसी का development का बार में बोल रहे थे और वो बहुत सारे subject को discipline को इसके लिए introduce किये थे और इस टेम इसे का interest है talent है उसी का cultivation होना चाहिए और experiential और project west जो learning है उसी को over emphasize करना चाहिए next step जो है वो है adolescence जो की 14 से लेकर 21 तक चलता है और यह deeper exploration of chosen subject जो subject को childhood में चुछ क्या है उफो subject का एक deeper exploration एडुलेसंस में होना चाहिए यह रोबेंदो जो दे रहे थे और उसके साथ critical thinking, analytical skill के बार में यह वाला stage में होना चाहिए और जो idealism, higher aspiration यह सब का भी cultivation होना चाहिए characters formation, value education इसी के उफ़वर वे emphasize करे थे और रोबेंदो और इन adolescent stage जो कि इनके हिसाब से 14 से लेकर 21 तक चल रहा था नेक्स्ट जो लास्ट स्टेज था वो है young adult जो कि 21 से लेकर beyond 21 था और इस ताम एक specialization field को specialize करना चाहिए और knowledge और skill को integrate करना चाहिए leadership और social response को develop करना चाहिए और यह self-reliation और spiritual growth को over-emphasize किये थे next जो कि aspect है वो है concept of super mind in education कि higher consciousness का बार में बोल रहे थे जीसी को को हम लोग क्या बोलते हैं सुपर माइंड बोलते हैं और यह intensive super mental super mental faculties इसी के उफर्ट जादा ध्यान दे रहे थे जिसी को कि हम लोग पहरे से discussion कर चुके हैं preparations for next stage of human evolution और यह बोल रहे थे कि next stage of human evolution कैसा होगा उसी के लिए हमको prepare रहना चाहिए और prepare होना चाहिए और emphasize दे रहे थे transformation of entire wing जो entire wing का development होना चाहिए ना कि उसका सब्सक्राइब प्राक्टिकल स्कील और spiritual development के साथ इंटिग्रेट होना चाहिए आर्ट क्रावट फेजिकल एज्विकेशन अलंग सब्सक्राइब ट्राइडिशनल सब्चेक्ट को ख्रवीकुलम में इंक्लूड करने के बार में बोल रहे थे और प्रोजेक्ट बेस्ट और इंटर डिस्प्लेनी लर्निंग को एकॉमटरेट करने के लिए बोल रहे थे और अगर टीचिंग मेथड को देखे तो यह प्रोजेक्ट बेस्ट लर्निंग जो कि रेल वर्ड एफ्लिकेशन्स हो सकता है उसी को उपर ध्यान देते एक्स्प्रेंटल्स और हैंट्स अंस एक्टिविटीज की उपर कंसेंट्रेट किये थे और वो एमपासाइज किये थे मेडिटेशन्स और कॉंसेंट्रेशन्स एक्ससाइजेस के बार में बोल रहे थे ग्रूफ डिसकसंस कोलाबरेटिव लर्निंग के बार में बोल रहे थे नेचे बैस्ट लर्निंग के बार में बोल रहे थे अगर लर्निंग अन्भरमेंट को दिखे तो एक ऐसा ल्रृंनिंग लाना चाहिए जो कि स्टूदेट को वो nurture कर सकते, stimulate कर सके की यह higher earth learning के लिए और उसके साद साद वो जो environment है वो नेजर से एकदम close रहना चाहिए, outdoor classroom रहना चाहिए, garden learning होना चाहिए और उसके साद साद यह emphasize करे थे beauty and aesthetics के उपर यह learning space जो होता है वो एकदम ब्यूटिफुल्स होना चाहिए एस्थेटिक होना चाहिए अगर कोई जा रहा है और तो वहां उसी को भी फ्यूल होना चाहिए कि बहुत अच्छा है और उसके साथ सब यह फ्लेक्जिबूल और अडप्टबूल लर्निंग स्पेसे के बारे में बोल रहे थे ना कि एक नारो करना चाहिए और यह आसस्टम जो ट्राइडिशनल एक्जामिनेश्प स्टम उसको एक्टम सेयक्ट कर रहे थे प्योंर रहे थे सिसी का बार में फर्मेंटिव इवालुशां के बारे में और अब्जर्वेशन्स डालग के बार में स्ट्प इवालुशन का बार में पीर एमपासिस डेमोंस्ट्रेशन के उपर एमपासाइज कर रहे थे और होलिस्टिक एसस्मेंट कॉंसिटरिंग और आस्पेक्ट ऑफ देवलोपन देजिए फीजिकल भार में बूल रहे थे में डिमाक में एक एक बार कोस्टीन आता है इतना सारे इंडियन फिलोसफ पर इतना प आज तक हम लोग यह लोग जो बात बोले हैं उस टाइम उसी को इंडिग्रेट नहीं कर सके हैं और सहत यह एक बहुत बड़े बजा है जिसके करण की इंडियन एजुकेशन सिस्टम जो है इतना नीचे चला गया है तो चाहिए तो टीचर्स ट्रेनिंग को अगर हम लोग द चाहिए जाइल साइकोलोजी यह दोनों के लिए उसको ट्रेनिंग मिलना चाहिए और उसका डीफ अंडरस्टेंड को कल्टिवेट करना चाहिए तो इंटिग्राल एजुकेशन प्रिंस्पूल और डेफलोफ होना चाहिए अप्जर्वेशनल स्केल इंट्विशिव अंडर चाहिए प्रोसस में परेंट्स लोगों का इनफल्फिंड बहुत ही ज़लोरी है और उनकी लिए भी डिफेर बार्षफ और सेमेर करने के बार्में कि ब्यूच कर रहे थे और और काईडेंस और सफूर्ट और अनभर्मेंट में क्यासे चाहिए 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 को मेल सके उ तो इंडिग्राल्स एजुकेशन में कॉम्मेनिटी को भी एंगेज़ किया गया था और उनका भी एक सोच्याल रेस्पोंसिबिलिटी था और इसको भी हमार करिकुलम्स में इंक्लूड करने के बारे में भीयुच दिये थे तो इसके लिए वह गॉणिटी के साथ कोलाबरेट करने के बारे में भी बूल रहे थे ताकि यह जो कमुणिटी है वह एक्टम वाइड हो सके और जो कल्चरल इवेंड है और एक्टिविशन है उसी को भी अर्टनाइज करने के बारे में बोल रहे थे नेक्स्ट अगर हम इस्टिशन को दिखे तो पंडिचेरी में स्री अरविंद्व इंटरनेशनल सेंटर अफ एजुकेशन जिसको हम साइक बोलते हैं वो भी उसी को भी एस्टाबिस किया गया था और इसी का ऐसे बहुत सारे फीचर था जैसे कि यहां फर्माल लेक्ट जैमिन के अांसरिट में पड़ाया तो फोकस्जिकं घ्यांध्यां शुकी इंटेरी उर्बींदो और स्टेर्ह चुल जैता है उसके बात और होवल जिसापोछ को बहुत सरार्य है जो एक्जाम में पोच चुका है कि इसी को बनाया गया था 1968 में और यह पंटिचरी में ही बनाया गया था इसी को इंटरनेशनल टाउनशीफ नियर्थ पंटिचरी होगा और यह एजुगेशनल प्रोग्राम था स्री अरविंदो का जो प्रेशन स्कूल है उसी के उपर बैस कर हстar रहा था एक्स्परिमेंटल सर उल्टरनेटिफ ऐज्युके तर ऊबरेचिकल इप्रोच चैनल दर ons आफ भूराम, की reflecting यहां बहुत सरी तरह का स्कूल था यहां भी work experience के साथ साथ community services को integrate किया गया था multi-cultural, multilingual learning environment के टेट किया गया था self-governance, collective decisions making के उपर ध्यान दे रहा था research and experimentation के उपर ध्यान दे रहा था next था हमारा Merambika, जो की free progress school है Merambika free progress school, जीसी को की 1981 में डेल्ली में बनाया गया था इसी को जो implement था, the free process system, free process system में इसी को implement किया गया था और यह completely child-centered था, experience and learning यहां मिल रहा था और इसी का जो key feature था, वो formal classrooms नहीं था यहां और fixed curriculum कुछ भी यहां नहीं था और learning जो है, वो project के थरू हो रहा था, theme के थरू हो यहां learning हो रहा था और यहां student उनका multiple intelligence है, उसी को integrate किया गया था और creativity, self-expressions को emphasize किया गया था प्लूच एक collaboration यहां दिखने के लिए मिल रहा था, teacher, student and parents का next institution था, Sri Aurobindo Education Society 1968 में बनाया गया था Sri Aurobindo Foundations for Integrals Education and Research 1984 में बनाया गया और जो लाच्ट है, और जो लाच्ट है, और उन्वरसिटी जो के 2011 में बनाया गया है, सुरत में ही यह भी बनाया गया है और यहां एक तरह का, जो Aurobindo है, उनका सारे के सारे educational philosophy है, वो higher education में क्या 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 है, क्या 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 है, और यह जो इन्वरसिटी है, UGLPG programs को various disciplines में प्रवाइड कर रहा है, और यह integral development and leadership skill के ओपर ध्यान दे रहा है Okay, please if you get something new or if you find it relevant, helpful for you, then please like, subscribe and share and comment in this video.